श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब? आज 11 मार्च 2022 शुक्रवार के दिन नवमी तिथि है और आज होलाष्टक का दूसरा दिन है, यानी कि शुक्र ग्रह से जुड़ी संबंधित परेशानियों को दूर करने के लिए और माता रानी को प्रसन्न करने के लिए बहुत ही अच्छा दिन है। ध्यान रखें, होलाष्टक का दूसरा दिन, होलाष्टक में नकारात्मक शक्तियों का प्रभाव ज़्यादा रहता है, इसीलिए धर्म आराधना हमें करनी चाहिए। और इन आठों दिनों में अगर आपके जीवन में धन संबंधित कोई नकारात्मक प्रभाव पड़ने वाला है तो उसे दूर करने के लिए आज का उपाय बहुत ही उत्तम होने वाला है। पूज्य गुरुदेव की कथा सुन करके, समझ करके विधि पूर्वक समझाने का प्रयास करते हैं कि किस प्रकार से आपको अद्भुत और दिव्य उपाय करना है। अगर चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम जरूर लिखें। चलिए जानते हैं आज के दिन आपको क्या उपाय करना है। देखिए, आप ये जो उपाय करेंगे ये आपको रात्रि काल में करना है, यानी कि शुक्रवार की रात्रि में आपको सूर्यास्त के बाद, आप सूर्यास्त के बाद कभी भी इस उपाय को कर सकते हैं। आप ये उपाय मंदिर में भी कर सकते हैं और घर में भी कर सकते हैं। ध्यान रखें, माता लक्ष्मी के सामने ये उपाय करना है। आप घर में कर रहे हैं तो माता लक्ष्मी की फोटो के सामने आपको एक लाल चौकोर कपड़ा बिछाना है और उस चौकोर कपड़े के ऊपर आपको हल्दी से स्वास्तिक बनाना है। ध्यान रखें, आप घुमावदार लाइन ना बनाएं। आप जिस प्रकार से इस वीडियो के अंदर दिख रहा है उस प्रकार से आपको हल्दी का स्वास्तिक बनाना है। अब आपको क्या करना है, थोड़े से साबुत चावल लेने हैं। ध्यान रखें, साबुत चावल जो रहेंगे वो खंडित टूटे हुए चावल नहीं लेने चाहिए आपको। कभी भी आप धार्मिक क्रिया करते हैं तो आपको अक्षत जो होते हैं वो पूर्णता का प्रतीक होते हैं, तो आखे चावल, बिना खंडित वाले चावल ही आपको उपयोग में लेना चाहिए। उस चावल के अंदर अगर आपके पास केसर है तो केसर मिला दीजिए, अगर केसर नहीं है तो आप थोड़ी सी सूखी हुई हल्दी, पीसी हुई हल्दी आप उसके अंदर मिला सकते हैं ताकि जो चावल हैं वो पीले हो जाएं। अब आपको क्या करना है, इसी स्वास्तिक के ऊपर आपको ये चावल रख देना है। अब आपको एक चौमुखी दीपक प्रज्वलित करना है। ध्यान रखें, चौमुखी दीपक आप जो लगा रहे हैं वो घी का दीपक होना चाहिए और चार तरफ बाती होने चाहिए। अगर आपके जीवन में इस होलाष्टक के दौरान अगर आपके ग्रह पीड़ित हो रहे होंगे, जिससे आपके धन संबंधित परेशानियां उत्पन्न होने वाली होगी, तो वो इस उपाय से दूर होने वाली है। इसीलिए चौमुखी दीपक चारों दिशाओं से अगर आपके जीवन में कोई भी समस्या आने वाली होगी वो दूर होने वाली है। चौमुखी दीपक लगाना है, घी का दीपक होना चाहिए। घी के अंदर भी आपको या तो केसर मिला दें या तो पीसी हुई हल्दी आप डाल दें।
ताकि वो जो घी का दीपक है वो पीला हो जाए, ताकि वो जैसे ही प्रज्वलित हो तो आसपास का जो ओरा है, जो वातावरण है, वो प्रफुल्लित हो जाए और आपके जीवन से धन संबंधित परेशानियां हैं वो दूर हो जाए। ध्यान रखें, पीला दीपक जब जलता है तब माता रानी प्रसन्न होती है और आज तो नवमी तिथि भी है और शुक्रवार का दिन भी है, तो इसीलिए ये उपाय सर्वोत्तम होने वाला है। अब आपको क्या करना है, आपके हाथ में एक कोड़ी लेना है। आपके जीवन की जो भी परेशानियां हैं उस कोड़ी के अंदर बोल देना है। कोड़ी को आप ध्यान रखें, आप सफ़ेद कोड़ी भी ले सकते हैं और पीली कोड़ी भी ले सकते हैं, दोनों में से एक कोड़ी लेना है। अगर आपके पास दोनों कोड़ी है तो आपको पीली वाली कोड़ी ही लेना चाहिए। अब आपको क्या करना है, ये जो पीली वाली कोड़ी है वो दीपक में यानी कि घी में आपको डुबो देनी है, उसके अंदर घी के दीपक में आपको रख देनी है। अब आपको माता लक्ष्मी के सामने आपको ओम महालक्ष्मी नमः या ओम श्रीम नमः, ओम श्रीम नमः बीज मंत्र है, इस मंत्र का भी जाप कर सकते हैं। इस मंत्र का जाप करने से आपके जीवन में आ रही समस्याएं जो हैं वो दूर होगी और माता लक्ष्मी जो है वो प्रसन्न होगी। हो सके तो माता लक्ष्मी को हल्दी और कुमकुम का आपको तिलक करना चाहिए। इस दौरान आप माता लक्ष्मी के स्तोत्रों का पाठ कर सकते हैं ताकि आपके जीवन में ऐश्वर्य की आपको प्राप्ति हो। महालक्ष्मी की कृपा से वैभव, सौभाग्य, आरोग्य, ऐश्वर्य, शील, विद्या, विनय की आपको प्राप्ति हो। अब आपको क्या करना है, जब भी ये दीपक मंगल हो जाए उसके बाद आपको क्या करना है, वो कोड़ी निकाल देना है, दीपक को साइड में रखना है। दीपक जो आप जला रहे हैं वो माटी का ही होना चाहिए, पुराना भी ले सकते हैं, नया भी ले सकते हैं। और उस दीपक को आपको साइड में रख देना है। और, और आपको क्या करना है, जो लाल कपड़ा है उसके अंदर जो स्वास्तिक बना है, साथ ही साथ साबुत चावल डाले हैं, उनमें ये कोड़ी आपको रख देना है और आपको इसकी पोटली बना देनी है। और आप जहाँ पर भी धन रखते हैं वहाँ पर आप इसे रख सकते हैं। इससे क्या होगा कि अगर आपके जो ग्रह हैं वो इन होलाष्टक में नकारात्मक प्रभाव देने वाले होंगे तो अगर धन संबंधित कोई भी परेशानियां आपको उत्पन्न होने वाली होगी वो पहले से ही दूर हो जाएगी। तो ये बहुत ही अचूक उपाय है, ये आज ही की रात्रि में आपको करना चाहिए। ध्यान रखिए, ये जो पोटली है ये भी आपको आज ही की रात्रि में आपको बांध करके आप जहाँ पर भी धन रखते हैं वहाँ पर आपको रख देनी है। बड़ा ही अचूक उपाय है। अगर कुछ भी समझ में नहीं आ रहा हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।